हेलो एवरिवान आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जारी हूं मटन चाप फ्राई तो यह आप देख सकते हैं हमाई चाप फ्राई बिल्कुल क्रिस्पी बनके तयार हुई है तो देख लेते हैं हमें इस चाप फ्राई को कैसे बनाना है तो चलिए वीडियो शुरू करते चाप फ्राई बनाने के लिए हमने हाले लिया है 500 ग्रम मटन के चाप मैंने इसको अच्छे से धुल लिया है और फिर मैंने इसको प्रेशर कुकर में डाल दिया है और अब हम इसमें डाल देंगे आधी कट्यू ही प्याज अगर प्याज आपकी छोटी है तो आप एक प्या मिनिया फ्लेम पर पकने देंगे तो यहां अमने इसकी प्रेशर लगवा लिए और अब इसमें चितना पानियो से ड्राइ करेंगे चाप कोड़ करने के लिए मैने हा ले लिया है एक कब दही आनिया मैंने 200 ग्राम के करिम दो से धाइसो ग्राम की करी मरिया दही ले लिए है अच्छे से से बीट कर लिया है और इसमें हम डालेंगे एक तिहाई कप भुना हुआ बेसन और एक ब्राच चमच, कानफलार और एक चमची चावल काटा और मसालो में हमने यहाँ लेलिया है नमक अपने स्वात का नूसा डालेंगे हम और एक तिहाई चमच हम, हल्दी पाongडा ले लेलेंगे लाल मिर्चो का पाउडर, एक बड़ा चमच, भुना हुआ जिरे का पाउडर, एक बड़ा चमच, धनिया पाऊडर, एक बड़ा चमच यहान हमारे चाप का बेटर रड़ी हो चुका है तो यहां उम्षाप का बेटर रड़ी होच्छा की दो तो यह थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगी बहुत जादा ने सिर्फ थोड़ा सा पानी डालें अगर बैटर गाढ़ा हो तो ने तो फिर आप पानी के यूज बिल्कुल ना करें तो अब यहां हमने से मिक्स कर लिया है हमारा उप इसे 5-10 मिलिट तक चाहरें तो रेष्ट करने के लिए रख सकते हैं, या फिर आप इसे तुरंट फ्राइ भी कर सकते हैं, तो मैं इसे तुरंट फ्राइ करूँगे, गेस ऑन करके गेस से पहले मैंने तेल लगदिया था गर्म होने के लिए तुर तेल हां हमारा अच्छे तरीक से कर दिया है और मीडियम फ्लें पें चाफ को फ्राइब कर देंगे मिलेंक 20 कि दो से तीन मिनट बात हम जो की चैञ्ज कर देंगे अजर साइब जो पमेश के इस से लाइट गॉल्ड इन होड़े तक फ्राइए तो यहां हमारे चाल अच्छокой से व्र तो यहां हमारी मतन चाप बन के रड़ी हो चुकी है इसे बनाना भी बहुत है और खाने में बहुत ही मज़गी लगती है तो इस रेसिपी को एक बर आप जरू ट्राइब करें तो अब देख सकते हैं कितनी क्रिस्प बन के तायार हुए है तो अगर आज की रेसिपी आपको मे करते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूए है